दिली के इंद्रा गंधी एरपोर्ट पर इंडिगो एलाइंस के ग्राउंड स्टाफ और एक पैसेंजर के बीच मारपीट का वीडियो सामने आया है गटना का वीडियो सोशल मीडिया में वारल हो गया है दसल यात्री विने कटियार चिन्ने से दिली आये थे और ग्राउंड स्टाफ से किसी बात पर उनसे उलच गया दोनों पक्ष एक दूसरे से उलचते नजर आये हैं वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कि एक पैसेंजर को इंडिगो एलाइंस के दो कर्मचारी कह रहे हैं कि आप गाली कैसे दे सकते हो आप अपनी उम्र देखकर तो गाली दो इस पर पैसेंजर का कहना है कि तुम अपना काम नहीं कर रहे हो और कभी इधर आओ और उधर आओ कर रहे हो इसके बाद विने कटियाल जैसे ही इंडिगो की बस में बैठने चलते हैं एक कर्मचारी की आवाज आती है और जिसके बाद इंडिगो का एक कर्मचारी उन्हें पीछे से पकड़ लेता है और दूसरा उनसे मारपीट करने लगता है विने भी इंडिगो के कर्मचारी से बिढ़ जाते हैं और वो उन्हें जमीन पपटक देता है और उनका गला दवोच लेता है एलाइन्स के ओर से जारी बयान में बताया गया है कि मारपीट में शामल कर्मचारीों को नौकरिस से निकाल दिया गया है गौत अलब है कि कुछ दिन पहले ही ओलंपिक रजट पदिकारी बैटमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू ने इंडिगो के मैदानी स्टाफ पर उनके साथ बुरा बरताव करने का आरोप लगाया था लेकिन एलाइन्स ने उनके इन आरोपों को खारिच किया था विने कटियाल के साथ हुए मारपीट को लेकर सिविल एवियेशन मंत्री एजी राजू ने कहा कि इंडिगो स्टाफ दुआरा यात्री से दुर्वेवार के इस मामले में डीजी सीय से रिपोर्ट मागी गई है जिसके अधार पर अपराधी कारवाई की जा सकती है